भारत और रूस के बीच एक और सीक्रेट डील का हुआ खुलासा। दो हज़ार पंद्रह में जिस सौदे को किया नजरअंदाज, वो फिर होगा एक्टिव। भारत की ताकत बनने वाले हैं चार सौ K A two two six T दमदार हेलीकॉप्टर। रूस और भारत मिलकर करेंगे निर्माण, दुनिया भर को होगा निर्यात। सौ बिलियन डॉलर की ट्रेड डील्स को देख दुनिया में मचा बवाल। दोस्तों, भारत रूस की दोस्ती को तोड़ने के लिए भले ही सारा जमाना ताकत लगा रहा हो, लेकिन ये दोस्ती टूट नहीं रही, बल्कि ज्यादा मजबूत और भरोसेमंद होती जा रही है। भारत अपनी आर्थिक ताकत को बढ़ाने के लिए दुनिया की महाशक्तियों से कोई दुश्मनी नहीं करना चाहता है, क्योंकि ग्लोबलाइजेशन के युग में हर देश से कोई ना कोई जरूरत होती है और दुश्मनी की कीमत डॉलर में चुकानी पड़ती है। इसी वजह से पीएम मोदी ने पश्चिमी देशों से भी नजदीकियां बढ़ाई है। लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि भारत अमेरिका के खेमे में चला गया है। रूस से भारत को अलग करने की तमाम कोशिशों को उस वक्त झटका लगा है जब तीसरी बार पीएम बनने के बाद नरेंद्र मोदी मॉस्को पहुंचे और एक साथ तमाम बड़े समझौते कर डाले। और इस बार रूस और भारत के बीच भरोसा इतना तगड़ा दिखा कि जिसे देखकर वॉशिंगटन को तो आग ही लग गई और भारत में नियुक्त अमेरिकी राजदूत ने एक सम्मेलन में इसकी बानगी दिखा भी दी, जिसमें उन्होंने रूस के साथ भारत के बढ़ते रिश्तों पर इनडायरेक्टली धमकाने की जरूरत की, जिसे तुरंत ही भारतीय विश्लेषकों ने आईना दिखा दिया। वहीं रूस के साथ दोस्ती को और मजबूती देते हुए पीएम मोदी ने दोनों देशों के बीच सौ बिलियन डॉलर की बड़ी साझेदारी का करार किया। इसके लिए तमाम रक्षा संबंधी समझौते किए गए, जिनमें सुखोई थर्टी के साथ एक गुप्त करार भी शामिल था, जिस पर किसी की नजर नहीं गई थी। और ये करार था भारतीय सेना और वायुसेना के लिए दो हज़ार पंद्रह में किए गए चार सौ K A two two six T helicopter का सौदा, जिसे स्वदेशी हेलीकॉप्टर की वजह से नजरअंदाज किया गया था, लेकिन अब जंग की हालत को देखते हुए फिर से एक्टिव कर दिया गया है, जिससे भारत की रक्षा ताकत में तो जबरदस्त इजाफा होगा ही, वहीं रक्षा व्यापार में भी तगड़ा फायदा होगा। तो दोस्तों, इन हेलीकॉप्टर के दमखम और समझौते की पूरी कहानी जानने के लिए वीडियो को आखिरी तक देखिए। किस तरह भारत ने तमाम डिमांड के लिए रूस को राजी किया और पहने आनाकानी करने के बाद इस बार तुरंत ही कैसे इसके लिए राजी हुआ, इस दिलचस्प वाक्य को जानकर आप भारत की बढ़ती धमक पर गर्व का अनुभव करेंगे। दो हज़ार पंद्रह में हेलीकॉप्टर की खरीदी के लिए शुरू हुई बात। समझौते में भारत की मांगों पर नहीं बन रही थी सहमति। आखिरकार स्वदेशी हेलीकॉप्टर के लिए टाला गया सौदा, लेकिन अब हालात को देखते हुए फिर से उसे किया एक्टिव। दोस्तों, kamov दो सौ छब्बीस T helicopter के लिए भारत रूस में दो हज़ार पंद्रह में डील की जा रही थी, लेकिन इसमें भारत की तरफ से कुछ मांगे ऐसी थीं जिसे शुरू में रूस मानने को तैयार नहीं था। खासकर भारत इसमें समझौते के हिसाब से बहत्तर फीसदी चीजें रूस से आयात करनी थीं। भारत इसके स्वदेशीकरण पर जोर दे रहा था। रूस ने साठ फीसदी मटेरियल को स्वदेशी बनाने का वादा किया था, लेकिन भारत इससे सहमत नहीं था। आखिरकार दो हज़ार उन्नीस में एक बार फिर इस समझौते की समीक्षा की गई थी और मास्को भारत की मांगों को मान गया, जिसमें अब बहत्तर फीसदी रूसी मटेरियल में से सत्तर फीसदी भारत के होने थे। लेकिन रक्षा खरीद बोर्ड एक बार फिर से इस डील से इसीलिए पीछे हट गया था क्योंकि भारत स्वदेशी हेलीकॉप्टर तैयार कर रहा था। भारतीय वायुसेना ने स्वदेशी हेलीकॉप्टर को शामिल करने पर जोर दिया। इसके अलावा इसमें देरी की एक वजह यह भी थी कि इन हेलीकॉप्टर का निर्माण फ्रांसीसी इंजन से होना था, लेकिन यूक्रेन जंग शुरू होने के बाद फ्रांस ने इन इंजन को देने से मना कर दिया। लेकिन रूस अब इसके लिए अपना वी के सिक्स फिफ्टी we engine तैयार कर चुका है और अब उसे फ्रांसीसी इंजन की जरूरत नहीं है। वहीं भारत के पास स्वदेशी हेलीकॉप्टर का विकल्प है, लेकिन इनके बनने में अभी वक्त लगेगा। वहीं सीमा पर चीन पाकिस्तान की हरकतों को देखते हुए भारत किसी भी तरह की कमजोरी नहीं रखना चाहता है, जबकि भारत रक्षा निर्यात में बड़ा खिलाड़ी बनना चाहता है, जिसके लिए ये सौदा महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इसमें हेलीकॉप्टर का निर्माण भारत के अंदर ही होगा, जिसे धीरे धीरे पूरी तरह से स्वदेशी बनाने का लक्ष्य है। भारत दो हज़ार उनतीस तक अपनी रक्षा निर्यात को पचास हजार करोड़ के लक्ष्य तक पहुंचना चाहता है, जिसके लिए उसे भारी हथियारों का निर्यात बहुत जरूरी है, जिससे भारत अपनी जरूरतों को पूरा कर सके, साथ ही मित्र देशों को निर्यात करते तगड़ा मुनाफा कमाकर अपनी अर्थव्यवस्था को मजबूत कर सके। इस समझौते के तहत पहले दो सौ हेलीकॉप्टर भारत रूस मिलकर तैयार करेंगे, जबकि तकनीक ट्रांसफर के बाद बाकी दो सौ हेलीकॉप्टर एच ए एल बनाएगा। इस तरह से चार सौ हेलीकॉप्टर का निर्माण किया जाना है। वहीं दुनिया के तमाम देशों से ऑर्डर मिलने पर इसका प्रोडक्शन बढ़ाया जा सकता है। इन हेलीकॉप्टर के मिलने के बाद भारत की हवाई ताकत बहुत ज्यादा मजबूत होने वाली है, क्योंकि ये हेलीकॉप्टर अत्याधुनिक तकनीक से लैस हैं। ये ऐसी क्षमताओं से लैस हैं कि ये जंग में दुश्मन के लिए काल साबित होते हैं। K two two six T बेहद हल्के और उच्च तकनीकियों से हैं लैस। सेना के अलावा तमाम आपदा मिशन के लिए भी कारगर। दो सौ पचास किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से भर सकता है उड़ान। दोस्तों, kamov two two six T helicopter एक बेहद ताकतवर मल्टीपर्पज हेलीकॉप्टर हैं, जिन्हें सेना के अलावा तमाम आपदा मिशन में भी इस्तेमाल किया जा सकता है, जो दूसरे हेलीकॉप्टर की तुलना में काफी हल्का है। इसे रूसी helicopter company Kamov design bureau ने विकसित किया है, जिसे बाद में कुमेरटाउ एविएशन प्रोडक्शन एंटरप्राइज ने निर्मित किया।
इसे गश्ती अभियान, खोज और बचाव, कार्गो और यात्री परिवहन, मेडिकल एम्बुलेंस, फायर ब्रिगेड और पुलिस एक्शन के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इसे इस तरह से तैयार किया गया है कि ये दिन और रात के साथ साथ हर मौसम में ऑपरेशन कर सकता है। इसे पहली बार मास्को में हेलीरूसिया प्रदर्शनी में दिखाया गया था, जबकि मई दो हज़ार बारह में कजाख सीमा सेवा के लिए शो उड़ानें भरी थीं। कजाकिस्तान में तमाम जरूरतों के लिए K A two two six T air ambulance version का प्रदर्शन भी किया जा चुका है, जिसके बाद रूस और कजाकिस्तान के बीच इसके लिए करार हुआ था। ये हेलीकॉप्टर छोटे क्षेत्रों में बिना तैयार किए रनवे पर आसानी से टेक ऑफ और लैंडिंग कर सकता है। हेलीकॉप्टर में तीन ऊपरी रोटर ब्लेड और तीन निचले रोटर ब्लेड को मुख्य रोटर सिस्टम से जोड़ा गया है। इसका अधिकतम टेक ऑफ वजन छत्तीस सौ किलोग्राम है और यह बाहरी स्लिंग पर ग्यारह सौ किलोग्राम और केबिन में एक हज़ार पचास किलोग्राम भार ले जा सकता है। हथियारों सहित रसद को लोड करने और उतारने में आसानी के लिए पीछे के हिस्से में एक चौड़ा दरवाजा लगाया गया है। इसका केबिन काफी विशाल है। इसके साथ ही इसमें भारी तादाद में सामान के लिए स्पेस बनाया गया है। दो पायलट और सात यात्रियों के लिए इसमें पर्याप्त सीटें हैं और मशीनों को पूरा करने के लिए केबिन को तमाम तरह के उपकरणों के साथ जल्दी से कॉन्फ़िगर किया जा सकता है। हेलीकॉप्टर में lighting system, hydraulic system, crash resistance fuel system जबरदस्त है। ये विपरीत हालत में भी काम कर सकता है। ये हेलीकॉप्टर अधिकतम दो सौ पचास किलोमीटर प्रति घंटा की गति और दो सौ बीस किलोमीटर प्रति घंटा की क्रूज गति से उड़ सकता है। इसकी अधिकतम सीमा छह सौ किलोमीटर है। K A two two six T minus fifty degree Celsius और प्लस फिफ्टी डिग्री सेल्सियस के बीच अलग अलग तापमान और ज़ीरो परसेंट से हंड्रेड परसेंट तक की ह्यूमिडिटी में भी काम कर सकता है। इसके अलावा ये हेलीकॉप्टर तेज हवाओं का भी सामना कर सकता है। तो दोस्तों, ये हेलीकॉप्टर इतनी क्षमताओं से लैस है कि ये भारतीय सेना और वायु सेना को तो मजबूत बनाएगा ही, वहीं दुनिया भर में इसके लिए भारत जबरदस्त ऑर्डर भी मिलेंगे, जिससे भारत को तगड़ा फायदा होगा। तो दोस्तों, इस हथियार के लिए रूस के साथ किए सौदे को आप किस तरह से देखते हैं, कमेंट करके जरूर बताएं।